Warm welcome to all of you in ITLS Academy. आप सभी लोगों का ITLS ACADEMY में स्वागत है। हमने अपने लास्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया था कैम्ब्रिज से साउकर्स बनाने का प्रोसीजर और प्रोडक्शन, और विद the help of किसकी हेल्प से, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की हेल्प से हमने एक साउकर्स बनाया था with the help of cabbage. तो उसी सीरीज को आगे प्रोसीड करते हुए आज हम देखेंगे production of single cell proteins, कि हम सिंगल सेल प्रोटीन्स का प्रोडक्शन कैसे करते हैं। तो चलिए हम अपना आज का वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। एम, आज के टॉपिक का एम है हमारा production of S single cell proteins, मतलब सिंगल सेल प्रोटीन का प्रोडक्शन हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और जो सिंगल सेल प्रोटीन्स है हम इसे SCP भी बोलते हैं। SCP की फुल फॉर्म है सिंगल सेल प्रोटीन और सिंगल सेल प्रोटीन की शॉर्ट फॉर्म है SCP। तो सबसे पहले हम इसके ओवरऑल कॉन्सेप्ट को समझते हैं। Increasing the concern about a pollution occurring from agriculture and industrial waste has been stimulated interest converted waste material into a commercial valuable products. देखिए जिस तरीके से आज हमारा पॉल्यूशन इंक्रीज हो रहा है किससे, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल वेस्ट में, इसी पॉल्यूशन को प्रोड्यूस करने के लिए कुछ हमारे नए नए आइडियाज को इम्प्लीमेंट किया गया है। उन्हीं एक इम्प्लीमेंट आइडिया में से एक ये आइडिया है कि जो हमारी एग्रीकल्चर वेस्ट निकलती है उससे उसका हम क्या करें, एक दूसरे वैल्यूएबल प्रोडक्ट में उसे कन्वर्ट कर दें। जैसे हमने किया, जैसे हमारा चीज इंडस्ट्री से निकलता है वेस्ट, इसको हम क्या करते हैं, ये हमारा एक बाई प्रोडक्ट है और चीज इंडस्ट्री से वेस्ट ही निकलता है ये, इसको हमने कर देते हैं लैक्टिक एसिड के प्रोडक्शन में। तो हमने क्या कर दिया, एक चीज के इंडस्ट्रियल वेस्ट को हमने एक कमर्शियल प्रोडक्ट में और जो ये वैल्यूएबल है उसमें हमने कन्वर्ट कर दिया। तो यही पूरा कॉन्सेप्ट हमारा SCP के प्रोडक्शन में भी फॉलो होता है कि हम जो हमारा एग्रीकल्चर वेस्ट से, जो इंडस्ट्री से जो वेस्ट निकल रहा है उससे पॉल्यूशन कॉज ना हो, इसी वजह से हमें उसे एक दूसरे प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना कर देते हैं, लेकिन उस प्रोडक्ट को उस प्रोडक्ट में उसे कन्वर्ट करते हैं जो हमारा काफी ज्यादा वैल्यूएबल हो। ठीक है, नेक्स्ट है addition there is a demand of formulation of innovative and alternative proteinaceous food sources due to insufficient supply from a traditional protein such as meat, fish, eggs. देखिए जैसे जैसे हमारी पॉल्यूशन बढ़ रही है, पॉपुलेशन हमारी बढ़ती जा रही है, उसी पॉपुलेशन को बढ़ते बढ़ते जो हमारे प्रोटीनिशियस फूड है उनका जो सप्लाई है वो इनसफिशिएंट हो रही है।
जैसे अगर हम जैसे लास्ट टाइम में प्रोटीनिशियस, जो हमारे प्रोटीनिशियस के सोर्स हैं वो है मीट, फिश एंड एग्स, तो इनकी जो सप्लाई है वो टाइम टू टाइम हमारी डिक्रीज होती जा रही है, और जबकि हमारी पॉपुलेशन है वो इंक्रीज होती जा रही है। तो मतलब बढ़ती हुई पॉपुलेशन को ये जो हमारे ट्रेडिशनल मेथड है प्रोटीनिशियस फूड के वो फुलफिल नहीं कर पा रही है, तो जो आज के टाइम में बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है। इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है हमारा सिंगल सेल प्रोटीन्स। क्या है? Much interest has been focused on a potential convert the soya milk based, potato influence, sugar cane, orange peel, kidney food product waste and forestry waste to single cell proteins. Traditional technically SSP manufacturing of cell mass using a microorganism by culture and abundantly available waste. तो हमने क्या किया, देखिए इनकी जो ये जो हमारे मीट फिश एग्स हैं, इनकी तो डिमांड, इनकी तो जो प्रोडक्शन है वो घट रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो उस पॉपुलेशन को भी तो हमें कोई ना सॉल्यूशन चाहिए ना। उसी सॉल्यूशन को करने के लिए ये किया गया कि जो हमारे मिल्क से, पोटैटो से, शुगर कैन से, ऑयल से, जो हमारी किमची प्रोडक्ट्स हैं, जो हमारे फॉरेस्ट्री वेस्ट है, उन सारे वेस्ट को हम कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, एससीपी में। एससीपी क्या, सिंगल सेल प्रोटीन्स में उन्हें हम कन्वर्ट कर देते हैं। और एससीपी का जो हम प्रोडक्शन करते हैं वो करते हैं by the use of micro organisms. मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की हेल्प से हम इन प्रोडक्ट जो भी हमारे ये वेस्ट है इन पे हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का माइक्रोबियल फर्मेंटेशन करते हैं, और माइक्रोबियल फर्मेंटेशन के बाद हमारे सिंगल सेल प्रोटीन का क्या हो जाता है, प्रोडक्शन। मान लो फॉर एग्जाम्पल 1 किलोग्राम अगर हमें मीट चाहिए, 1 किलोग्राम मीट हमारे सिंगल सेल प्रोटीन के 1 ग्राम के इक्वल होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये बात बता रही हूँ, मतलब अगर कोई पर्सन फॉर एग्जाम्पल अगर कोई पर्सन 1 किलोग्राम मीट खा रहा है वो, और वही एक पर्सन ने सिर्फ एक ही टैबलेट ले ली एससीपी की 1 ग्राम की, तो वो दोनों इक्वल रहेंगे। तो इस तरीके से जो एससीपी है वो हमारे ये जो प्रोटीनिशियस कंपाउंड है उसका एक अल्टरनेटिव सोर्स है। यहाँ पर जो मैं इसका सिर्फ एक एग्जाम्पल बताया, एक्चुअल में इसका जो रेशियो होता है वो डिफरेंट होता है, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट एससीपी के लिए डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। और इसमें जितने भी हम जो एसएससीपी है इसका जो हम प्रोडक्शन करते हैं वो हम करते हैं एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल वेस्ट, ठीक है।
Algae, fungus, bacteria are the chief source of microbial protein that can be utilized as a STP. देखिए एग्रीकल्चर जो हमारे एल्गी हैं, फंगस है और बैक्टीरिया है, ये चीफ सोर्स होते हैं किसका, प्रोटीन का, और इन्हीं को हम यूज करते हैं as a STP। The production of microbial biomass is done either by submerged and solid state fermentation process. इसकी बनाने के लिए हम सबमर्ज या फिर सॉलिड स्टेट फर्मेंटेशन का प्रयोग करते हैं। After the fermentation, biomass harvest may be used as a protein source and subjected to processing step like a washing, cell destruction, protein extraction and purification. देखिए सबसे पहले हम माइक्रोबियल बायोमास, ये वाले जो ये हमारे सोर्स हैं, soya sauce, potato influent, sugar cane, organ, इन सबको एज अ सबस्ट्रेट लेते हैं। सबस्ट्रेट करने के बाद यहाँ पे हम सबमर्ज्ड या फिर सॉलिड स्टेट फर्मेंटेशन करते हैं। फर्मेंटेशन के बाद हमारे बायोमास का प्रोडक्शन हो जाता है। फिर उस बायोमास को हम डाउन स्ट्रीम प्रोसेस की हेल्प से उसे क्या हम कर लेते हैं, प्यूरिफिकेशन करते हैं और उसको as a protein source use करते हैं। डाउन स्ट्रीम प्रोसेस में हम washing, cell destruction, protein extraction and purification की प्रोसेस करते हैं। In general, high production rate and protein yield as well as ease of production control make a STP more attractive as protein source compared with the conventional plant and animal source. ये इन जनरल हम ये भी बोल सकते हैं कि जो प्रोटीन्स जो हमें एनिमल्स या प्लांट से मिल रही हैं उनका प्रोडक्शन, खैर उनका तो जो सोर्सेज है वो लिमिटेड है, लेकिन एनिमल्स क्या है, एनिमल्स को हम कितना भी ज्यादा प्रोडक्शन कर सकते हैं, तो इनका जो प्रोडक्शन रेट है और जो इनसे हमें प्रोटीन्स मिलती है वो काफी ज्यादा अच्छी और अच्छे अमाउंट में और हमारे मन माफिक मिल जाती है। मान लो हमें कोई एक्स प्रोटीन ज्यादा चाहिए तो हम उसी ये वाला बाई बैक्टीरिया हमारा एक्स प्रोटीन को अच्छा प्रोड्यूस कर रहा है, तो हम इससे अपने अकॉर्डिंग अच्छे से इसमें कुछ जेनेटिक इंजीनियरिंग की बहुत सारी प्रोसेस होती है जिससे हम प्रोसेस करके इसका प्रोडक्शन भी बढ़ा सकते हैं। जो भी हम कर सकते हैं वो अपने हैंड में है, हम कैसे भी कोई भी प्रोटीन का प्रोडक्शन बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, उसकी क्वालिटी को भी इंक्रीज कर सकते हैं, जो भी हमें करना चाहे वो हम इजीली कर सकते हैं। और करने के बाद फिर हम उसको फर्मेंटेशन की हेल्प से एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं और फिर ऐसे प्रोटीन सोर्स यूज करते हैं। और ये जो प्रोटीन सोर्स है वो और जो हमारे ट्रेडिशनल प्रोटीन के सोर्स है उनका जो प्रोटीन का लेवल है वो दोनों सेम रहते हैं, कोई डिफरेंस होता नहीं है। तो इसलिए आज के टाइम में जो STP है उनका एप्लीकेशन काफी इंक्रीज होता जा रहा है। अब हम देखते हैं कि हमारे STP के प्रोडक्शन के लिए कौन कौन से मटेरियल और कौन कौन से प्रोसीजर फॉलो होते हैं। इसके लिए हमें चीज वे, एक बीज की स्ट्रेन होती है कैलोवरमाइसिस, ये refined oil and dietary Defatted soya flour and prepare by extracting. इसको हम प्रिपेयर करते हैं by extracting soya flour with petroleum ether under a continuous stirring for 0.2.5 hour and filtering wash with 200 ml petroleum ether and finally dry with 550 degree centigrade under a wall vacuum 3 for 3 hours। देखो ये जो हमारा डीफैटरी सोया फ्लोर होता है इसको हम प्रिपेयर करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक्सट्रैक्टिंग सोया फ्लोर को एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसके बाद हम इसमें पेट्रोलियम डालते हैं, पेट्रोलियम से पेट्रोलियम ईथर यूज करते हैं जो हमारी होती है, एक्सट्रैक्ट करते हैं किससे, पेट्रोलियम ईथर से, किससे 1000 ml से अंडर the stirring, इसको कंटिन्यू स्टिरिंग करते रहते हैं। उसके बाद फिल्टर कर लेते हैं, फिल्टर करने के बाद फिर 200 ml petroleum ether से फिर से वॉश करते हैं। वॉश करने के बाद फाइनली इसे ड्राई करते हैं। ड्राई करने के बाद 555 डिग्री सेंटीग्रेड पर 3 आवर की जो हमारी वैक्यूम होती है उसमें इसे ड्राई कर लेते हैं। ठीक है, तो हमारा ये डीहाइड्रेटेड सोया फ्लोर का जो मिक्सचर है वो हमें प्रिपेयर हो जाता है। उसके बाद ये सारे हमारे मटेरियल्स होते हैं जो रिक्वायर्ड होते हैं during the production of STP। Next है हमारा प्रोसीजर। प्रोसीजर के लिए क्या है, first cultivate and glorification of Kluyveromyces yeast in agar slant containing a cheese whey. सबसे पहले हम अगार स्लैंट लेते हैं जिसमें हमारा चीज वे प्रेजेंट होता है, उसमें हम अपनी जो हमारी यीस्ट की स्ट्रेन है उसका हम कल्टीवेशन कराते हैं। कल्टीवेशन, चलिए पहले मैं पूरे स्टेप्स आपको पढ़ देती हूँ, फिर मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगी। Successfully subculturing the culture in 555 and 500 ml and 2 liter liquid substrate. Cheese rich cheese whey rich with 0.4 gram per 1.5 liter KS2SPO4 plus and 11.3 gram 1.5 liter NH4 का whole twice and SO4 at optimum condition and pH 5.5. Centrifuge the culture broth at 4000 RPM for 40 minutes. Ferment the cheese whey by Kluyveromyces under aerobic condition at 30 degree centigrade and pH is 5.5 and air supply is 0.3 bar through a sterile filter of 0.45 micrometer for 3 to 4 days. Obtain the biomass of centrifugation at 4000 RPM for 10 minutes, wash with water and freeze. देखिए, तो ये सारे स्टेप होते हैं जिनको हम फॉलो करते हैं ड्यूरिंग the production. इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो हमारी यीस्ट की स्ट्रेन है उसको हम करते हैं कल्टीवेशन। कल्टीवेशन का मतलब है इसको हम सबसे पहले कराते हैं ग्रोथ। ग्रोथ करा के कहाँ पे कराते हैं हम, अगार स्लैंट, ठीक है, और अगार स्लैंट पर कराते हैं जहाँ पे हमारा चीज भी प्रेजेंट होता है। उसके बाद फिर हम इसकी करते हैं सब कल्चरिंग।
सब कल्चरिंग से मतलब इसी को लेने के बाद इसे डिफरेंट डिफरेंट मीडिया में ग्रोथ कराते हैं। जो हमारे मीडिया लेते हैं उसमें 5, 550, 5000 एंड 1 लीटर हमारा हमने जो अपना जो डिहेट्री सोया फ्लोर जो प्रिपेयर किया था लिक्विड सबस्ट्रेट वो लेते हैं, उसको लेते हैं और उसके साथ साथ इसमें लिक्विड सबस्ट्रेट, जो लिक्विड सबस्ट्रेट हमने जो लिक्विड जैसे 550, इसमें हम क्या करते हैं सब कल्चरिंग में 550, 5000 एंड 2 लीटर हम लिक्विड सबस्ट्रेट लेते हैं। और लिक्विड जो सबस्ट्रेट होता है उसमें हमारा चीज KS2PO4 and NH4 का होल ट्वाइस SO4 present होता है और इसे ऑप्टिमम कंडीशन पर रख देते हैं। और इसका हम pH भी क्या करते हैं, मैनेज करते हैं और pH रखते हैं 5.5। जब ये सारा प्रोसीजर हो जाता है उसके बाद हम जो हमारा कल्चर है उसको क्या करते हैं, सेंट्रीफ्यूज करते हैं। सेंट्रीफ्यूज हम करते हैं 4000 RPM पे 40 मिनट्स के लिए। जब हम इसका सेंट्रीफ्यूगेशन कर लेते हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन करने के बाद हमारी जो स्ट्रेनिंग, जो हमारी कल्चर स्ट्रेन होती है यीस्ट की, वो हमें मिल जाती है। मिल जाने के बाद फिर हम फर्मेंटेशन करते हैं। फर्मेंटेशन के लिए हम अपनी यही जो हमारी बैक्टीरियल की जो हमारी यीस्ट की स्ट्रेन है वो हम लेते हैं, इसके साथ चीज भी लेते हैं। और ये पूरा जो प्रोसीजर होता है वो एरोबिक कंडीशन में होता है। एरोबिक कंडीशन के लिए हम यहाँ पे 0.3 वॉर की एयर सप्लाई करते हैं। एयर जो हमारी पास होती है वो हमारी स्टराइल फिल्टर से पास होती है और फिल्टर हम लेते हैं 0.45 माइक्रोमीटर का, ठीक है। इसके अलावा इस जो पूरा जो हमारा फर्मेंटेशन ब्रॉथ होता है, जो बायोरिएक्टर में जो हम पूरा अपना मीडिया डालते हैं उसका जो पीएच होता है वो हम रखते हैं 5.5। तो और ये पूरा प्रोसीजर हमारा 3 से 4 दिन चलता है। जब ये 3 से 4 दिन पूरा प्रोसीजर चलता है, जब ये पूरा प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद जब अपना बायोमास को एक्सट्रैक्ट करते हैं, बायोमास को एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम सेंट्रीफ्यूगेशन करते हैं 10 मिनट के लिए 4000 RPM पे, ठीक है। जब हम इसका सेंट्रीफ्यूगेशन कर लेते हैं, सुपरनेटेड अलग हो जाता है, पैलेट अलग हो जाता है, फिर अपने पैलेट को लेते हैं हम, उसके बाद फिर हम उसको वॉश करते हैं डिस्टिल वाटर से, फ्रिज करते हैं, फ्रिज ड्राई करते हैं और हमें हमारी जो रिक्वायरमेंट सेल्स होती है SCP वो हमें मिल जाती है। तो इस तरीके से हम SCP का प्रोडक्शन कर लेते हैं by the help of microbial fermentation. This is all about today's lecture. अगर आपको मेरा वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो please follow ITLS Academy on Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, WhatsApp, LinkedIn and also get it in Google Play Store. Thank you so much for watching my video. Please like, share and subscribe ITLS Academy. Thank you.